नमस्कार, खबर दिन भर देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूँ ललित प्रजापती और सबसे पहले बड़ा अपडेट आपको दे दें, कॉंग्रेस की CEC केंद्री चुनाओं सम्मिती की बैठक खत्म हो गई है, तकरीबं धाई घंटे तक ये बैठक चली है, उम्मीदब एक ऐलान बाकी है, दस राजियों की तकरीबं 60 सीटो पर मंथन, इतने की स्थिती में हैं, उसको पार्टी आदेशित करेगी, वो चुनाओं लड़ेगा, अंतिम रण है, CEC लेगी, और मुझे लगता है, बहुत जल्द पस्ट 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 एक वक्ते पे CEC का बड़ेगी, सर आज 11 सीटों पे होगी, अच्छे तिस करड़ेगी, पूरे जैसे अपने सभी बड़े नेताओं को उतारने जा रही है, सुस्तरों का दावा है, कॉंग्रेस नेतत्र ने बैठक में साफ कर दिया कि सभी बड़े चेहरे चुनाओं लड़ने के लिए तयार रहे, 2024 लोकसवा चुनाओं को पार्टी के लिए करो या मरो का चुनाओं है, ऐसे मे महेंत कॉर्बा से चुनाओं लड़ेंगी, सामनो दश्ताओं, दुर्ग से लड़ेंगे, इस्ते ओधारिया, जांगीर चापा से लड़ेंगे, मनिपुर के पुरु सीम, ओकराम इबोगु को टिकर दिया गया है, यानि कि पार्टी ने ये साफ कर दिया है, कि ये चुनाओ बहुत एहम है, ऐसे में जो राजी के बड़े चेहरे हैं, जिनके लड़ने सिर्फ एक सीथ पर नहीं, बलकि पूरे प्रदेश में या एक संभाग में पहुश्यों इंपेक्ट जाएगा, ऐसे नेताओं को पार्टी लड़ाने जा रही है, यही एक बड़ी बड़ी बज़ में जो पार्टी के स्टेट प्रेसिडेंट है, पूर्व सीएम है, यह जो भी बड़े नाम है, उनको लोकस्वा चुनाओ लड़ना पड़ेगा, और यही एक संदेश आज, सीथी के दोरान आला कमानने दिया है, बड़ी बात यही है कि पहली लिष्ट आज कल सुबा से, कल शाम के बीच आने की चर्चा है, इस तरीके की सुत्रों का दावा है कि जिंजिन सीटों पर मौल लग गई है, उनको लेकर कल एलान हो सकता है, और बड़ी खबर यही है कि 36 गड़ के पूर मुक्रमंदरी भूपेज वगेल, राजनाद गाउं से, राउल गान्दी मेंत कोरवा से, ओकराम इभी वी मरीपूर से चुनाओ लड़ सकते हैं, राजदानी दिल्ली की बात करें, कॉंग्रेस यार तीन सीटों पर चुनाओ लड़ रही है, लेकिन आज चर्चा होने के बाद जूत तय नहीं हो पाया, उम्मीदवार कौन होगा, यहां पर पैनल मे यह गए तो उस पर सहमत ही नहीं बन पाई, तेलंग आना की बात करें, कानाटक की बात करें, तो वहां की कई सीटों पर सहमत ही बनी है, शर्ची थरूर अपने सीट कंटीनू गरेंगे, और न्यूजर टीन ने यह आज ही सुबह बताया था कि जो सिटिंग सांसद है, उनको लगबग हर जगे दोबारा मौका दिया जाएगा, और माकी बड़े दिताओं को लड़ाया जाएगा, देखना यह होगा ही कॉंग्रेस की जो पहले लिस्टाती है, उसमें कितने उम्मीदवार होते हैं चलिए चलिए बहुत बहुत शुक्री आपका शिवम इस तमाम जानकारी के लिए, तो कल का इंतजार और और फिर संभवतिया सिर्फ जो अईलान बाकी है, जो नाम तै हो गए है, इनका अईलान बाकी रहेगा इधर बिलासपुर में चात्राओं से अशलील हरकत करने के मामले में सिक्षक पर गंभीर आरूप लगे हैं, इस मामले में एक जांच टीम भी गठित की गई और आरूपी सिक्षक के पक्ष में रिपोर्ट कायार करने की धमकी भी दे दी गई इस स्कूल में घुसकर दो लोगों ने धमकी दी, प्रधान पाठक और सिक्षका को ये धमकी दी गई कि सिक्षक के पक्ष में, कमले शाहू इसका नाम है, इसके पक्ष में रिपोर्ट तैयार की जाए अब प्रध सिक्षकों ने जिला सिक्षा अधिकारी को पत्र लिखा है, सुरक्षा की मांग की है इसकूल गया था और हमारे विकास खन सिक्षा अधिकारी और कुछ करमचारी भी गय थे इसकूल में, जो भी बच्चों के द्वारा सिकायत की गई है या रसुया के द्वारा वो उनका बयान ले लिया गया है और ये मामला बेट टच का मामला है और इसको अभी बयान को सम्मंधित जो भी सक्षा माधिकारी उनके पास दे कर उनके उपर कठोर से कठोर कारवाहिक कराई जाएगी इधर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदितिनाद को फोन पर बम से उडानी की धमकी देने वाले युग को गिरफतार कर लिया गया है रायपूर के टिक्रा पारा से इससे पकड़ा गया है तीन मार्च को सीम सुरक्षा के अधिकारियों को फोन कर कमलेंद्र सिंग ने सीम योगी आदितिनाद को बम से उडानी की धमकी दी थी इसके बाद उत्तर प्रदेश की पुलिस अज्यात नंबर की जाच कर रही थी यूपी की पुलिस नंबर को ट्रेस करते हुए रायपूर पहुंची टिकरापारा के संजयनगर से आरूपी को गिरफ्तार किया गया आरूपी आईटी मार्केटिंग में काम करता है अब तक जो जबात हुई है उससे पूछा गया है उसका कहना ये है कि फ्रस्टेशन में उसने ये सब किया यह है टिकरापारा रायपूर का इनके द्वारा जो है 1090 महिला हेल प्लाइन पर कॉल किया गया था जिस पर फोन नहीं उठने पर उन्होंने सीम सुरक्षा पर फोन करके सीम सर को भाम से उड़ाने के धंकी दी गई थी जिस पर महानगर थाना लखनाव से पूलिस टीम आई थी